देखिए, पहले तो इस प्रकार का संभर नहीं है, कि राम लला के लिए टश न जो बना है, वो इस प्रकार का कोई भी खोटाला करेगा. इस पर तो जाच होने पर ही पता चलेगा. लेकिन जो लोग गलत तरीके से आरोप लगा रहे हैं, उन पर यह आरोप लगाना गलत है पर जांच होना चाहिए कि यह बात सही है यह जी सही है तो जो कुछ हुए उस पर बुचार किया जाएगा और नहीं तो यह राम लला का अपमान है राम लले के पैसे का अपमान है दान का अपमान है और इस प्रकार से टेस्ट के उपर आरूप लगा देना क्योंकि ऐसा जो टेस्ट है वो समर्पित है भगवार राम लला के लिए और समर्पित होने वाला ब्यक्ति और टेस्टी जो है वो इस प्रकार का कोई भी गलत काम नहीं कर सकता और राम लला के संपत का और राम लला के नाम से इसलिए मैं ही कहूँगा कि पहले तो जाच हो यदि ये बात सही है तो उस पर कारजवाई हो नहीं है तो जो लोग इस पर आरोप लगाए हैं उनके उपर कारवाही किया जाए उनके उपर मुकर्मा किया जाए क्योंकि भगवान राम के उपर यह अपमान है राम भगवान श्री राम के मंदिर का अपमान है और ऐसा जो लगा रहे हैं यह दोनों के लिए कह रहा हो कि जाच होने पर ही इसका निड़य हो और जाच होने पर यहीं दोसित पाए जाते हैं तो उनके लिए उस प्रकाश से वाईफ होना चाहिए संजे सिंग जी ने बित्या निम्ता को लेकर जो आरोप लगाया है यह बरा आरोप है और मैं मांग करता हूं कि इसकी उच्छ अस्तरिय जाच हो इस जाच में जो लोग पाए जाएं उनको बक्सा ना जाए लेकिन मैं यह वी एक सवाल उठाऊंगा कि अ मान हानी का दावा करूँगा इसके नाते 50 क्रोर का मान हानी का दावा करूँगा क्योंकि आप बिश हिंदू परसत पर अंगली उठा रहे हैं जो हिंदू जनमानस के उपर अंगली उठाना हुआ इसके नाते मैं सरकार से निवेदन करूँगा ट्रस्ट के और लोगों से न जांच में जो लोग गुनागार पाए जाए क्योंकि हिंदू जनमानेंस का पैसा एक एक भैक्ति का पैसा नहीं है भच्चा अबच्चा रॉपिया भब और दिब राम जनांभूम मंदिद निर्मान के लिए इस पैसे का किसी भी प्रकार का दुर्पयोग नहीं होना चाहिए अगर किसी ने दुर्पयों किया है, अगर करने का कोशिज करता है, तो इसकी जांच हो, जांच में जो लोग पाए जाए, उनके उपर सक्त से सक्त कारवाई हो. अगर किसी जांच हो, जांच हो, जांच हो, जांच हो.